हरियाली बीज भंडार कंपनी के कलेक्शन कर्मी से लाखों की लूट इस सिलसिले में कंपनी के कलेक्शन कर्मी एबं दर्भंगा जिले के कमतोल थाना छेत्र निवासी चंद सेखर मिस्र के लिखित आवेदन पर सोमबार को अस्थानिय थाना में एक मामला दर्ज किया गया है दर्ज मामले में कहा गया है कि सनिवार को वे अपने सहियोगी एबं दर्भंगा जिले के सक्री थाना छेत्र निवासी अनिस कुमार के साथ कम्पनी की तगादा वसूली करने बाइक से निकले वे राजनगर, बाबुबरी, खुटोना, लदनिया, खाजेडी, कस्मा मरार एबं खजोली बजार से कंपनी का बकाया रासी फुटकर विक्रेताओं से वसूली कर मदवनी लोट रहे थे खजोली से आगे रसीदपूर एबं सीवी पट्री के मध, इस्तित कब्रिस्तान के निकट सुनसान जगा पर पीछे से एक बुलू रंग का बिना नंबर की एक अपाची बाइक पर सवार तीन यूबकों ने ओवर्टेक कर बाइक को रोक लिए बदमास यूबकों ने गाली देते हुए बाइक को गिरा दिये और पिस्टल सटाकर मेरे और सहयोगी के पास से कलेक्शन का पैसा रखे बैग तथा मोबाइल छीन कर सिवी पट्टी की और भाग निकला दोनों बैग में कुल 9,64,800 रुपे ये नगद कुछ आवस्य कागजात सहीत एक लाख रुपे का एक ब्लैंक चेक था कर्मियों के अनुसार तीनों अपराधी की उम्र 20-30 वर्ष की थी इधर थाना अध्यक्ष अजीत प्रसाद सिंग ने बताया की अज्यात अपराध कर्मियों के विरूद मामला दर्ज कर ली गई है घटना की गहन छानवीन जारी है जल्द ही पुलीस अपराधियों तक पहुँचेगी खजौली से मितला दस्तक के खास रीपोटर मितलेश कुमार यादव की खास रीपोटें जो अब तक की संसनी फैलाने वाली ये खबर है बहुत-बहुत धनवाद हमारे साथ इसी परकार बने रहिए और देखते रहिए मितला दस्तक की खास खबरें